नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है आपके घर के अंदर आपके भगवान किस प्रकार से रखे हुए हैं या कौन सी मूर्तियाँ रखी हुई हैं। कुछ ऐसी मूर्तियाँ होती हैं जिन्हें देखकर निकलने से या फिर उन मूर्तियों के दर्शन मात्र से ही आपके जीवन में परेशानियाँ बढ़ने लगती हैं। पुरानी मान्यताएँ हैं कि घर के मंदिर की मूर्तियाँ रखने से जो पॉजिटिविटी है सदैव घर में बनी रहती है। vastu shastra के हिसाब से भी ये बहुत शुभ मानी जाती हैं, परंतु घर में देवी देवताओं की कृपा तभी प्राप्त होती है जब हम उन्हें सही नियम के पालन करते हुए रखें, अन्यथा जो परेशानियां हैं उनसे हमें कोई नहीं बचा सकता है। अगर आपके घर में भगवान की मूर्तियां हैं तब आपको विशेष बातों का ध्यान सदैव रखना चाहिए। सबसे पहले तो अगर आपके घर के मंदिर में गणेश जी और विष्णु जी की मूर्ति आपने स्थापित कर रखी है, क्योंकि आजकल जो है विष्णु भगवान भी हम स्थापित करते हैं हमारे घर के मंदिर में लक्ष्मी देवी के साथ। अगर आप इनकी पीठ के दर्शन कर लेते हैं, गणेश जी की पीठ के दर्शन करके अपने घर से निकलते हैं, या उनकी पीठ जो है आपके घर में कहीं भी गणेश जी लगे हों उनकी पीठ के दर्शन होते हैं, तो ये बहुत बड़ा नुकसान का कारण आपके जीवन में बनती है। अलक्ष्मी आपके घर में विराजमान हो जाती हैं तथा सदैव परेशानियां जो हैं आपके घर पर रहती हैं। वहीं विष्णु जी की मूर्ति अगर आपके घर पर आपने रखी हुई है, उनकी पीठ के दर्शन करने से भी आपको सदैव बचना चाहिए। इनकी पीठ दिखना कभी भी शुभ नहीं माना जाता है तथा साथ ही साथ ये आपके जीवन में सदैव बहुत सी परेशानियों को बढ़ावा देती हैं। वहीं इसके साथ हमें कभी भी हमारे घर पर जो है शिव जी के रौद्र रूप जो होते हैं, स्वरूप उनका होता है रौद्र स्वरूप, कभी भी विराजित नहीं करना चाहिए। ख़ास तौर पर जब गृहस्थ जीवन में होते हैं तब हमें उनकी उस मूर्ति को रखने से सदैव बचना चाहिए। घर से निकलते समय अगर हमें भगवान रौद्र स्वरूप में उनके दर्शन हो जाते हैं तो इस चीज़ से भी हमारे जीवन में परेशानियां बढ़ती हैं, तो हमें वो चीज़ करने से भी बचना चाहिए। सदैव घर के अंदर सुंदर, सौम्य तथा हंसमुख स्वभाव वाली जो मूर्तियां होती हैं उन्हीं के दर्शन करने चाहिए, उन्हीं की पूजा करनी चाहिए। ख़ास तौर पर गृहस्थ जीवन में हमें राधा कृष्ण की मूर्ति या फिर कृष्ण जी के स्वरूपों को ज़रूर विराजित करना चाहिए हमारे घर में, ताकि हमारे जीवन में जो है बहुत सी खुशियाँ आने जाने लगें। वहीं घर के मंदिर का एक बहुत बड़ा वास्तु नियम है कि कभी भी हमें भगवान की मूर्तियां जो हैं एक दूसरे के सामने कभी नहीं विराजित करनी चाहिए। यानी कि अगर आपने एक मूर्ति भगवान की रखी है, उनके मुख के सामने कभी भी कोई दूसरी मूर्ति विराजित ना करें, अन्यथा जो है आपके घर में सदैव या कार्यस्थल पर अगर आप ऐसा रख लेते हैं, मूर्तियों को ऐसे स्थापित कर लेते हैं, तो विवाद की स्थितियां बहुत बनती हैं तथा धन हानि भी बहुत होती है। इसके साथ साथ ही आपको बहुत ज़्यादा जो है परेशानियाँ उठानी पड़ती हैं। घर के मंदिर में श्री गणेश की मूर्तियाँ रखें, लेकिन पूजा घर में कभी भी गणेश जी की तीन प्रतिमाएँ साथ में नहीं होना चाहिए। ऐसा करने से घर का वास्तु दोष जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आप अपने घर के मंदिर में पूजा करने के लिए शंख तो रखेंगे, लेकिन कभी अपने घर में दो शंख नहीं रखें। अगर मंदिर में दो शंख हैं तो एक शंख को वहाँ से हटा दीजिए, अन्यथा ये भी जो है आप पर लक्ष्मी जी की कृपा धीरे धीरे हटाने लगता है। इसके साथ ही भाइयों और बहनों, एक और वास्तु नियम है कि घर के मंदिर में ज़्यादा बड़ी मूर्तियाँ हमें कभी नहीं रखना चाहिए। ज़्यादा बड़ी मूर्तियाँ रखने से हमें सदैव बचना चाहिए। बताया जाता है यदि हम घर में शिवलिंग रखते हैं तो शिवलिंग हमारे अंगूठे के आकार से बड़ा नहीं होना चाहिए। शिवलिंग बहुत संवेदनशील होते हैं, इसी वजह से घर के मंदिर में सदैव छोटा सा शिवलिंग रखना चाहिए, अन्यथा इनकी जो ऊर्जा है वो बहुत ज़्यादा निकलती है, जिससे हमारे घर में जो है कई बार नेगेटिव एनर्जी भी संचार करने लगती है। शास्त्रों के अनुसार खंडित मूर्तियां पूजा में वर्जित हैं, तो कभी भी खंडित जो मूर्तियां होती हैं, फोटोज़ होती हैं, वो ना रखें। पूजा स्थल से इसे हटा दीजिए, पवित्र भी नहीं मानी जाती हैं। तथा कभी भी आपके घर में अगर कोई मूर्ति खंडित हो जाती है, कोई फ़ोटो फट जाती है, कोई कांच टूट जाता है, तो आप या तो कांच उसका बदल दीजिए या फिर आप जो है पवित्र नदी में उस मूर्ति को प्रभावित कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर मूर्तियां बहुत पुरानी हो जाती हैं तथा आपको लगने लगता है कि आप उन्हें बार-बार पेंट कर रहे हैं तथा उन्हें कई सालों से अपने घर में रखा हुआ है, पर अब आपके घर में जो है बहुत सा नेगेटिव एनर्जी आने लगी है, झगड़े बहुत होने लगे हैं, तो किसी योग्य पंडित की सहायता से उस मूर्ति को जो है जल में प्रवाहित करके आप उनकी जगह कोई नई मूर्ति की स्थापना कर सकते हैं। पूजा करते वक्त ये भी ध्यान रखना चाहिए कि पूजा के बीच में कभी दीपक नहीं बुझना चाहिए, परंतु दीपक कई बार जो है हवा के कारण बुझ जाता है, हम पंखा या फ़ैन ऑन कर देते हैं, कई बार जो है अनजाने में बुझ जाता है, तो उस चीज़ का कोई फल नहीं मिलता है। परंतु अगर दीपक जलता जलता एकदम से बुझ जाए तो वो अशुभ माना जाता है। पूजा स्थल में सदैव हमें दो दीपक की स्थापना करनी चाहिए। मिट्टी के दीपक हो तो बहुत ही शुभ माना जाता है, मिट्टी के ना हो तो आप पीतल के दीपक रख सकते हैं। दो दीपक में जो होता है, एक दीपक सदैव तेल का जलाना चाहिए। तेल जो आप आ, कहते हैं तेल अपनी क्षमता अनुसार या अपने ग्रहों की स्थिति अनुसार अलग-अलग तेलों का उपयोग किया जा सकता है। इसके साथ में आप एक दीपक जो है गाय के घी का अवश्य जलाएं। गाय का घी उपलब्ध ना हो तो आप दूसरा घी भी उपयोग में ला सकते हैं, परंतु अगर गाय का घी मिल जाता है तो वो बहुत ही शुभ माना जाता है तथा ऐसा माना जाता है इससे विशेष कृपा जो है आपके घर पर बनती है।
दो दीपक सदैव स्त्री और पुरुष को दर्शाते हैं, यानी घर का जो मेन मेल सदस्य है या फीमेल सदस्य है उनको दर्शाते हैं। तथा जब दीपक ये जलते हैं, ये लौ देते हैं, तब सदैव आपके घर में जो है एकता बनती है, आपके घर में जो है खुशी आने लगती हैं तथा संबंधों में बहुत ज़्यादा मिठास आने लगती है। इसके साथ ही एक वास्तु नियम यहाँ पर बताना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि इस बारे में काफ़ी सवाल आए थे कि घर में जिस स्थान पर आप मंदिर है वहाँ पर पहले तो चमड़े से बनी कोई भी वस्तु जैसे जूते चप्पल हो गए, पर्स हो गए, ये कभी भी भूलकर नहीं लाना चाहिए। मंदिर जो हो सदैव आप अलग रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। जगह की कमी के कारण अगर मंदिर किसी अलग रूम में नहीं बना सकते हैं तो मंदिर के सामने एक पर्दे की व्यवस्था करें या मंदिर में ही पर्दे की व्यवस्था करें, ताकि जब आप पूजा पाठ करके यानी भगवान का विश्राम का समय हो तब वो जो पर्दा है आप वो पूर्ण रूप से लगा दें। साथ ही साथ मंदिर में कभी भी हमें अपने पूर्वजों की या मृत पूर्वजों की जो तस्वीरें होती हैं भूलकर भी नहीं लगानी चाहिए। पूर्वजों के चित्र लगाने के लिए दक्षिण दिशा का जो क्षेत्र है वो हमारे शास्त्रों में इसका वर्णन मिल जाता है। तो घर के दक्षिण क्षेत्र की जो दिशा होती है वहाँ पर आप इनके चित्र लगा सकते हैं। तथा जब ये दीवार पर आप चित्र लगाएँ तब आप देख लीजिए कि वहाँ पर आसपास मंदिर ना हो, क्योंकि मंदिर के अंदर मृतकों की तस्वीर लगाना या पूर्वजों की तस्वीर लगाना घर में वास्तु दोष को और बढ़ावा देती है। पूजा में देवी देवताओं को हार, फूल, पत्ती कभी भी बिना धोए जो है हमें अर्पित नहीं करना चाहिए। चीज़ें अर्पित करने से पहले हमें सदैव ध्यान रखना चाहिए कि अच्छे से धुले हुए हों। साथ ही साथ हमारे घर के पूजा स्थल पर हमें तांबे से, जो तांबे का लोटा होता है, जल से, शुद्ध जल से डेली आप जो ये जल है इसे बदलें, नया जल लें तथा जो पुराना जल हो गया है इसे आप तुलसी जी को अर्पित कर सकते हैं, इसे आप किसी भी वृक्ष के या पेड़ को अर्पित कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है, ऐसा करने से आप पर जो है देवी देवताओं की विशेष कृपा प्राप्त होती है। घर में पूजा स्थल में अगर कोई कबाड़ या भारी चीज़ हो, घर के जो मंदिर के आसपास हो, भगवान के मंदिर के ऊपर का जो स्थान होता है, सदैव इस बात का ध्यान रखें कि वो पूर्ण रूप से खाली होना चाहिए, अन्यथा जो है ये बहुत अशुभता लाता है। क्योंकि कई बार होता है घर के मंदिर जो होते हैं उसके ऊपर स्पेस होती है तो बहुत सी पन्नियाँ या बहुत सा प्रसाद या बहुत सी जैसे भगवान के जो बर्तन या कपड़े होते हैं वो उसके ऊपर रख देते हैं। तब ऐसा माना जाता है कि देवी देवताओं का जो वो भार होता है हमारे जीवन पर आने लगता है। तो हमें ये कार्य करने से भी सदैव बचना चाहिए। साथ ही साथ अगर घर में मंदिर रख रहे हैं तो कभी भी गुंबद नहीं होना चाहिए, यानी कि जो त्रिकोणा गुंबद होता है वैसा मंदिर लेने से बचना चाहिए। अगर आपका वैसा मंदिर घर में आ गया है तब किसी पंडित की सहायता से आप देख लीजिए कि ये दिशा सही तरीके से हो ताकि वो जो मंदिर है आपको पूर्ण रूप से पॉजिटिव एनर्जी देने लगे। इसके अलावा भाइयों और बहनों, क्योंकि यहाँ आज हम बता रहे हैं कि घर में किस प्रकार की मूर्तियाँ नहीं होनी चाहिए, तो सबसे पहले तो हमने बता दिया कि गणेश जी की कितनी संख्या में मूर्ति होनी चाहिए। इसके अलावा आपको सदैव हनुमान जी की मूर्ति स्थापित करने से भी पहले आ, किसी योग्य ज्योतिष से या पंडित से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि गृहस्थ जीवन में हमें हनुमान जी की मूर्ति की स्थापना अपने घर में भूलकर भी नहीं करनी चाहिए। साथ ही साथ हम जब आ, क्योंकि कई बार हमें शनि देवता की कृपा प्राप्त करनी होती है, तब ऐसी स्थिति में आप शनि देव की मूर्ति हमारे घर, अपने घर में कभी भी स्थापित नहीं करेंगे। शनि देव के जो बीज मंत्र आते हैं उन्हें आप फ्रेम में जड़वा कर रख सकते हैं, परंतु ये भी ज्योतिषीय सलाह के बाद ही करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कभी भी बिना ज्योतिषीय सलाह के ऐसी मूर्ति की स्थापना करना भी आपके घर में दुखों का कारण बन सकती है। साथ ही साथ हमें दीपक की जो बाती होती है उसके लिए भी काफ़ी वास्तु नियम बताए गए हैं, तो मंदिर से रिलेटेड है तो ये भी बताना ज़रूरी होगा कि घी के दीपक के लिए सदैव सफ़ेद रुई की बाती का प्रयोग कीजिए तथा तेल के दीपक के लिए लाल धागे की बत्ती जो है श्रेष्ठ बताई गई है, परंतु अगर ना मिल पाए तो आप सफ़ेद रुई का ही प्रयोग कर सकते हैं। पर यहाँ पर मैं कहूँगी जब विशेष त्यौहार होते हैं या विशेष यज्ञ होते हैं, विशेष पूजा होती है आपके घर में, ख़ास तौर पर अगर दिवाली का समय होता है, धनतेरस का समय होता है, हम शुक्रवार की पूजा करते हैं, माता लक्ष्मी को खुश करने के लिए कोई कार्य करते हैं, तब उस समय पर इस बात का ध्यान रखें कि आप अगर लाल बाती तथा सफ़ेद रुई का प्रयोग कर लें तो आपकी पूजा में आपको जो है विशेष फल प्राप्त होने लगेंगे। साथ ही साथ ये जो वास्तु नियम है इसके साथ सफाई का हमें बहुत ध्यान रखना चाहिए। मंदिर में अगर आपने कपड़ा बिछाकर भगवान को आसन दिया है तो ध्यान रखें कि उनकी सफाई ज़रूर करें। साथ ही साथ देख लें कि वो जो कपड़े अगर फट गए हैं तो उन्हें सिलकर ना भगवान को पहनाएं, ना ही सिलकर जो है उन कपड़ों का प्रयोग करें। क्षमता अनुसार आप बदलते जाएं कपड़े, परंतु कभी भी हाथ से सिले हुए कपड़े जब फट जाते हैं, उधड़ जाते हैं, हाथ से सिलकर हमें भगवान को दोबारा उन्हें नहीं पहनाना चाहिए। साथ ही साथ मकड़ी के जाले भी उस रूम में या उस दिशा में लगना भी अशुभ बताया जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें कि आपके घर में जिस तरफ भी मंदिर हो वहाँ पर कभी भी जो है मकड़ी के जाले ना लगे, क्योंकि मकड़ी के जाले भी बहुत सा वास्तु दोष आपके घर में लेकर आते हैं। अब अगर हम बात करें vastu shastra के अनुसार घर के मंदिर की दिशा कौन सी हो, इस बारे में काफ़ी बता चुके हैं, परंतु जो नए व्यूअर्स हैं उनके लिए फिर से बता देते हैं कि नॉर्थ ईस्ट दिशा जो है, यानी बृहस्पति देव की जो दिशा है, इसे हम ईशान कोण भी कहते हैं, बहुत ही शुभ मानी जाती है। ईशान यानी ईश्वर या भगवान की जहाँ पर कृपा होती है, स्वामी बृहस्पति देव जो हैं साक्षात वहाँ पे विराजित होते हैं। इसी वजह से जो है इस दिशा को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है भगवान को रखने के लिए, क्योंकि इस दिशा में अगर आप मंदिर की स्थापना करते हैं तो बृहस्पति देव की कृपा से आपके जीवन में मान सम्मान आता है, आपको बहुत सी ज्ञान की प्राप्ति होती है तथा वहाँ बैठकर अगर आपके छोटे बच्चे पूजा पाठ करते हैं या अगरबत्ती लगाते हैं, भगवान के सामने सिर झुकाते हैं, तो उन पर भी साक्षात बृहस्पति देव की कृपा बनती है। साथ ही साथ देव कृपा के कारण ही घर में अगर बहुत से झगड़े होते हैं, कारों कार्यों में रुकावट आती है, तो उस दिशा के ही पॉजिटिव एनर्जी के संचार के कारण आपके जीवन में सभी प्रकार की परेशानियां जो हैं हटने लगती हैं। इसी वजह से भगवान या बृहस्पति की दिशा जो है बहुत ही शुभ मानी जाती है मंदिर रखने के लिए। इसके अलावा आप पृथ्वी का झुकाव जिस तरफ होता है यानी उत्तर पूर्व दिशा जो होती है वहाँ पर भी आप जो है, क्योंकि ऐसा माना जाता है धरती उत्तर पूर्व दिशा के शुरुआती बिंदु के साथ घूमती है तथा ये कॉर्नर जो है रेल के इंजन की तरह यानी पूरी जो रेलगाड़ी को खींचता है, घर के इस एरिया में मंदिर होना भी कुछ ऐसा ही है, यानी घर में पूरी ऊर्जा जो है इस तरफ खींच कर चली आती है। ऐसा माना जाता है घर के केंद्र में स्थित एक मंदिर जो ब्रह्म स्थान भी माना जाता है बहुत ही शुभ होता है। घर के निवासियों के लिए समृद्धि तो लेकर आता है, साथ ही साथ ये बेहतर स्वास्थ्य को भी बढ़ाता है। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।